दिसंबर 2020 आज के बाबा के मधुर मुरली महावाक्य पॉइंट्स के रूप में हम रिवाइज करेंगे। आज के मुरली में बाबा ने दान और महादान का फर्क बताया है। बाबा ने बच्चों को आज महादानी बनने का पुरुषार्थ करने को कहा है। सर्विस का जिसे शौक रहेगा उसकी निशानी बाबा ने बताई है और आज की धारणा में मुख्य अंतर्मुक्ता की गुफा में रहने को कहा है। आज की मुरली के हम पॉइंट्स देखते हैं। बाबा ने कहा, अविनाशी ज्ञान रत्नों का दान ही महादान है। इस दान से ही राजाई प्राप्त होती है, इसलिए महादानी बनना है। सर्विस का जिसे शौक होगा उसकी निशानियां क्या है? बाबा ने कहा, उन्हें पुरानी दुनिया का वातावरण बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। उन्हें बहुतों की सेवा कर आप समान बनाने में ही खुशी होगी। उन्हें पढ़ने और पढ़ाने से ही आराम मिलेगा। समझाते समझाते गला भी खराब हो जाए तो भी खुशी में रहेंगे। उन्हें किसी की भी मिल्कियत नहीं चाहिए। वह किसी की प्रॉपर्टी के पीछे अपना समय नहीं गंवाएंगे। उनकी रगें सब तरफ से टूटी हुई होंगी। वह बाप समान उदारचित होंगे। उन्हें सेवा के सिवाय और कुछ भी मीठा नहीं लगेगा। उनको रात दिन उनमें सर्विस का ही चिंतन चलता रहेगा। थकावट हो जाए, गला भी खराब हो जाए तो भी खुशी में रहते हैं। तो आज ये सर्विस की बहुत सारे पॉइंट्स बाबा ने हमें बताई, तो हम अपने आप को भी चेक करें कि हम कैसे सर्विस करते हैं। आज के मुरली से धारणा के पॉइंट्स भी बाबा ने कही। मनसा वाचा कर्मणा पवित्र रहना है। मनसा में व्यर्थ ख्यालात भी नहीं आना चाहिए। एक बाप के सिवाय और कोई याद न आए। पांच विकारों पर जीत पानी है। मुरली में कॉन्ट्रास्ट आज था दानी महादानी, हाय हाय वाह वाह, ईश्वरीय संतान देवी संतान, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, लौकिक बाप पारलौकिक बाप, पुरानी दुनिया नई दुनिया। आज खास बाबा ने कहा, गॉड क्या करते हैं? विश्व में शांति करेंगे, इसलिए कहते हैं आकर रहम करो, दुख से लिबरेट करो। तो जब बाबा आते हैं, हमारा जीवन हीरे तुल्य बन जाता है। हमारी बुद्धि को बाबा पारस बुद्धि बना देते हैं। आज बच्चों के टाइटल्स थे आज्ञाकारी, वफादार, सपूत, महारथी, घोड़े सवार, प्यादे, राजऋषि, ज्ञानेश्वरी, उदारचित, पारस बुद्धि। और आज बाबा के टाइटल्स रहे ज्ञान का सागर, शांति का सागर, पारस बुद्धि बनाने वाला, सतयुग की स्थापना करने वाला। फिर आज बाबा ने नशे खुशी के लिए क्या पॉइंट्स कही? बाबा ने कहा, बेहद के बाप के पास बैठे हो वर्षा लेने के लिए तो बच्चों को खुशी होनी चाहिए, खुशी का पारा चढ़ा रहना चाहिए। फिर कहा, ज्ञान का कापारी नशा होना चाहिए, बच्चों को नशा रहना चाहिए। बाबा अविनाशी ज्ञान देते हैं, यह ज्ञान कभी विनाश नहीं होता, तो खुशी के ढोल बजने चाहिए। तो आज सारे दिन क्या होगा, मनसा में खुशी के ढोल बजते रहेंगे तो हमारी बुद्धि एक बाप की याद में जुड़ जाएगी और पारस बुद्धि बन ही जाएगी। आज बाबा ने मुहावरा यूज़ किया और उसकी स्पष्टीकरण भी थोड़ी दी। आज का मुहावरा था, ज्ञान अंजन सदगुरु दिया, अज्ञान अंधेर विनाश। बाबा जब धरती पर संगम युग पर आते हैं, कलयुग की अंधेरी रातों में, तो ज्ञान इंजेक्शन लगाते हैं। आत्मा को इसी समय ज्ञान का इंजेक्शन लगता है। गुरुओं को भी ज्ञान इंजेक्शन सदगुरु ही देंगे। तुम अविनाशी सर्जन के बच्चे हो तो तुम्हारा धंधा भी है ज्ञान इंजेक्शन लगाना। आज की मुरली में चिंतन की पॉइंट्स भी है। तुम ब्राह्मण बने हो तो जीवन मुक्त बन ही गए। ज्ञान इंजेक्शन के ऊपर भी बहुत सारी चिंतन की पॉइंट्स है। और बाबा ने ये भी कहा कि जो ब्राह्मण बनेंगे वही खर्चा करेंगे, तो हमें भी इस पर मनन चिंतन करना है। आज धारणा की पॉइंट्स रही, दिन रात सर्विस के चिंतन में रहना है और सब रगे तोड़ देनी है। सर्विस के बगैर आराम नहीं, सर्विस कर आप समान बनाना है, बाप समान उदारचित बनना है, सबकी नब्ज देखकर सेवा करनी है। अपना तन मन धन भारत के कल्याण में लगाना है। अचल अडोल बनने के लिए आज्ञाकारी वफादार बनना है। आज का वरदान, अंतर्मुक्ता की गुफा में रहने वाले देह से न्यारे देही भव। आज सारे दिन प्रैक्टिस करनी है कि हो सके उतना हम अंतर्मुक्ता में रहे और देह से न्यारा बने। सो उसके लिए क्या करना है? बाबा ने कहा, जो पांडवों की गुफाएं दिखाते हैं वही अंतर्मुक्ता की गुफाएं हैं। जितना देह से न्यारे देही रूप में स्थित रहेंगे उतना गुफा में रहेंगे। दुनिया के वातावरण से परे हो जाएंगे, वातावरण के प्रभाव में नहीं आएंगे। जो गुफा के अंदर रहने से बाहर के वातावरण से परे हो जाते उसे अंतर्मुक्ता की गुफा कहा जाता है। और वही सबसे न्यारा बना और बाप का प्यारा बन जाता है। और जो बाप का प्यारा है वह स्वतः ही सबसे न्यारा हो जाता है। आज का स्लोगन, साधना बीज है और साधन उसका विस्तार। विस्तार में साधना को छिपा नहीं देना। तो ये थे आज के मधुर मुरली महावाक्य। आज सारा दिन मुरली के पॉइंट से चिंतन करेंगे। सर्विस के लिए जो बाबा ने कहा वो चिंतन करेंगे। सारा दिन रूहानी सर्जन बनकर आत्माओं को ज्ञान इंजेक्शन लगाते रहेंगे और अंतर्मुक्ता की गुफा में देह से न्यारा बनने का अभ्यास करते रहेंगे। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।